नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे YouTube channel online knowledge world में। आज व्यक्तित्व व्यक्तित्व परिचय के सीरीज का तीसरा पार्ट है ये। पहले पार्ट्स में देव सखाराम गणेश डेउस्कर, दूसरे पार्ट्स में जयपाल सिंह मुंडा के बारे में डिस्कशन किया था और आज हम लोगों ने फिर से एक स्वतंत्रता सेनानी तेलंगाना तेलंगा खड़िया के बारे में चर्चा करेंगे। ये तेलंगा खड़िया समझ लीजिए कि उतनी ज़्यादा इनकी प्रसिद्धि तो है नहीं लोगों में, बट ये भी कोई भगत सिंह से कम नहीं था। इन्होंने भी देश के लिए अपने जान खुद को न्योछावर किया है। तो इस ऐसे तो हम लोग पढ़ के ऐसे महान आदमियों के कर्ज तो चुका नहीं सकते हैं, मगर फिर भी इनको जानकारी होना, ये इन, इन लोगों के बारे में जन जन तक जानकारी होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इन इन लोगों ने हमारे लिए जान दिए हैं। तो एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से तेलंगा खड़िया बहुत इंपॉर्टेंट बनता है। तो तेलंगा खड़िया के बारे में क्या क्या क्वेश्चन आते हैं, क्या आ सकते हैं, उस पर डिस्कशन करेंगे। सबसे पहले इसका जन्म कब हुआ, ठीक है। देखिए तेलंगा खड़िया का जन्म डेट याद रखने की ज़रूरत नहीं है, नौ फरवरी है डेट, मगर मत याद रखिए। इनकी जन्म है, जन्म हुए हैं अट्ठारह सौ छः, ठीक है, अठारह सौ छः ईस्वी में। कहाँ? गुमला ज़िले में। ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, गुमला ज़िले में इसका जन्म हुआ है। अगर थाना भी इसका पूछता है, कौन सा थाना है, that is Sisai थाना। और गांव भी पूछता है इसका, मुरगू गांव। ये सारे इम्पोर्टेंट है इसका। अगर सिसई किसी तरह से भूल गए कोई बात नहीं, मुरगू गांव और गुमला ये याद रखना बहुत ज़रूरी है। आप लोग कोई सिमडेगा गए होंगे तो अब सिमडेगा बस स्टैंड का नाम अभी न्यूली करंट अफेयर्स है, सिमडेगा बस स्टैंड का नाम है तेलंगा खड़िया बस स्टेशन, ठीक है। जन्म हो गए इनके परिवार में, देखिए कौन थे इसके पिता थे ठुइया खड़िया, ठुइया खड़िया, माता थी पेतो खड़िया, और इसकी पत्नी बहुत इंपॉर्टेंट है, पत्नी रतनी खड़िया। क्यों इंपॉर्टेंट है ये भी मैं बता देता हूँ। स्वतंत्रता संग्राम में महिलाएं महिलाएं भाग लेना एक बहुत ही बड़ी बात है। जब तेलंगा खड़िया का अठारह सौ अस्सी ईस्वी में गोली मार दिया गया, उसके बाद ये खड़िया विद्रोह ख़त्म ही होने के कगार पे था, क्योंकि कोई नेता नहीं मिल रहा था। उस समय इसकी पत्नी रतनी खड़िया ने रतनी खड़िया ने बड़ी निर्भीकता से साहसिक काम किया और खड़िया विद्रोह का नेतृत्व अपने हाथ में लिया। तो रतनी खड़िया एक झारखंड की महिला स्वतंत्रता सेनानी है, महिला स्वतंत्रता सेनानी। तो महिला स्वतंत्रता सेनानी इतनी आसान चीज़ नहीं है।
तो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि रतनी खड़िया, रतनी खड़िया का नाम याद रखिए। इसका बेटा का नाम था जोगिया खड़िया, बे, बेटा था, एक पुत्र था, छोटा था, बेटा था जोगिया खड़िया। ये इसके परिवार का डिस्क्रिप्शन, ठीक है। बेटा जोगिया खड़िया था। अब क्वेश्चन आता है रतनी, इसमें देख दो क्वेश्चन आता है। पहला एक ही खड़िया विद्रोह, जब तेलंगा खड़िया का तेलंगा खड़िया शहीद हो गए, उसके बाद उस खड़िया विद्रोह को किसने आगे बढ़ाया, तो वो रतनी खड़िया, और रतनी खड़िया इसकी वाइफ थी। और महिला स्वतंत्रता सेनानी झारखंड के, उसमें भी क्वेश्चन आएगा, इनमें से कौन सा महिला स्वतंत्रता सेनानी झारखंड का है, दैट इज रतनी खड़िया। अब देखिए इनकी आदिवासी थे तो इस किस टाइप के ट्राइब्स, कौन सा ट्राइब्स थे, ठीक है। ये ट्राइब्स देखिए नाम से टाइटल ही है खड़िया, तो खड़िया टाइप ट्राइब्स के थे, ठीक है। और खड़िया, अभी खड़िया लोकगीतों में आप जाएंगे ना तो इनका वीर रस में खड़िया, तेलंगा खड़िया हर वक्त मिलेंगे। इसकी बहादुरी की उसके लोकगीतों में, खड़िया लोकगीतों में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, खड़िया लोकगीतों में किसकी चर्चाएं हमेशा होती है, दैट इज तेलंगा खड़िया की। देखिए तेलंगा खड़िया का जन्म 1806 और ये अठारह सौ उनचास और 1850 में ये ये जो इसका पीरियड था, यहाँ से इन्होंने स्व, स्व, अंग्रेज़ों के खिलाफ लड़ाई आरंभ किया, अंग्रेज़ों के खिलाफ लड़ाई आरंभ किया आरंभ किया। एक ये किसान थे, किसान का बेटा था ये खेत, लेकिन बचपन से बहुत निर्भीक थे, साहसी थे। इसने भाला, तीर, कुल्हाड़ी ये सब का बहुत अच्छा से प्रशिक्षण लिया था अपने सीनियर जो भी आदमी थे उन लोगों से। ये बहुत बहादुर थे और भाले, तीर ये सब चलाने में बहुत महारत हासिल थे। तो जो आदमी कुशल वक्ता होता है, कुशल वक्ता मतलब अच्छा से बोलने वाला, जो कुशल वक्ता थे, इसका वक्ता क्या था, इन्होंने जो गांव-गांव में जाके सब अपने खड़िया जातियों को पूरा जगाता था, साथ साथ इसके जो कॉन्टेम्प्रेरी आसपास में जितने भी जातियां थी, ट्राइब्स थे, सबको जगाते थे। उसके पास गोली बंदूक, अंग्रेज़ों के पास गोली बंदूक सिपाही है तो क्या हो गया, सिपाही तो हम भी है, हमारे पास तीर भाले ये सब है, हम इसी से मुकाबला करेंगे। और सारे लोग इसकी कुशल वक्ता के होने के वजह से सब अंग्रेज़ों के खिलाफ हुए और लड़ाई के लिए तैयार हुए। तो निर्भीक थे, बचपन से निर्भीक थे, किसी से डरते नहीं थे, साहसी थे। अगर इस तरह के आदमी को तेब लगा बोला जाता है, तेब लगा, तेब लगा किस भाषा में, दैट इज खड़िया भाषा में तेब लगा मतलब ऐसे आदमी जो वीर साहसी निर्भीक हो उसको तेब लगा बोलते हैं। इसी तेब लगा वर्ड से ही इसका नाम तेलंगा पड़ा। इसी वर्ड्स का ये तेलंगा, इसी वर्ड से ये तेलंगा शब्द बना है। तो ये भी क्वेश्चन पूछेगा किस शब्द से तेलंगाना का लिया गया है, तिब लगा, ठीक है। दूसरी ये देखिए अठारह सौ उनचास पचास के समय में अंग्रेजों के खिलाफ लड़ाई आरंभ किया और लोगों को भड़काना शुरू कर दिया अंग्रेजों के खिलाफ। तो उसी समय इसी पीरियड में उनको अरेस्ट कर लिया गया, अरेस्ट कर लिया गया और इसे चौदह साल की सज़ा मिली, फोर्टीन ईयर की साल की अंग्रेज़ों ने सज़ा दे दी, ठीक है। और इसकी केस चली लोहरदगा में, लोहरदगा कोर्ट में। और जब सज़ा हो गई तो इसे लोहरदगा कोर्ट में केस चली और सज़ा हो गई तो इसे कोलकाता भेज दिया गया। जब कोलकाता से ये सज़ा काट के रिटर्न आता है, सज़ा हालांकि इसकी चौदह साल की सज़ा हुई थी लेकिन कोर्ट चौदह साल से पहले इसे छोड़ दिया गया था जेल से। तो जब ये लौट के आए तो ये एक संगठन बनाता है, ये संगठन का नाम होता है जोड़ी पंचायत, ठीक है, ये जोड़ी पंचायत, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि वो कौन सा संगठन बनाता है, दैट इज जोड़ी पंचायत। ये जोड़ी पंचायत क्या होता था, गांव के जो युवक होते थे बीस साल से ऊपर के, सारे को एक जगह जमा किया जाता था, तीर भाले बर्छी कुल्हाड़ी ये सब चलाने के लिए सिखाया जाता था, ट्रेनिंग दिया जाता था। और जो जितने भी ये कर रहे थे अंग्रेज लोग हमारे खिलाफ, जितने भी रूल्स पास कर रहे थे, जितना भी हमें दबाने की कोशिश किया जा रहा था आदिवासियों को, वो सब जन सब चीज़ को बताया जाता था और फैलाया जाता था। और ये नहीं, और ये जोड़ी पंचायत उसने इस तरह बना के रखा था, हर एक गांव में लगभग जोड़ी पंचायत होते थे हर एक गांव में। और ये इतने अच्छे से काम करने लगे जोड़ी पंचायत की अंग्रेज़ों के जब भी अटैक करने इन लोगों के ऊपर अंग्रेज सिपाही आते थे, खबर पहले ही पहुंच जाते थे, ये तैयार बैठते थे, अंग्रेज़ों के ऊपर धावा गुरिल्ला युद्ध छोड़ देते छेड़ देते थे, तो अंग्रेज़ भाग जाते थे। तो इन्होंने अंग्रेज़ों के नाक में दम करके रखा था और इनको पकड़ना इतनी आसान नहीं है। तो देखिए क्या इसको इनका पकड़ा कैसे गया। अंग्रेज़ तो इससे बहुत परेशान थे। बूधन सिंह बोल के एक सिपाही थे, ये भी आदिवासी थे, बूधन सिंह, ठीक है। बूधन सिंह जो थे वो ऐसे ही जन ज, हमारे गांव के आसपास के जान पहचान ही आदमी, तेलंगा खड़िया के जान पहचान के ही आदमी थे, लेकिन ये अंग्रेजी सेना में काम करते थे, अंग्रेजी सेना में काम करते थे। तो बुधन सिंह ने झाड़ी के पीछे से छुप के गोली मारा था जब ये जोड़ी पंचायत लोग क्या बताया, जोड़ी पंचायत का मेन काम था जो अखाड़ा होता था उन लोग का खेल का मैदान, वहाँ पे तीर भाले फरसे ये सब ट्रेनिंग दिया जाता था। तो बुधन सिंह वहीं पे ट्रेनिंग के पास झाड़ी में छुपा हुआ था। और ट्रेनिंग शुरू होने से पहले, जोड़ी पंचायत की ट्रेनिंग शुरू होने से पहले प्रार्थना हुआ करते थे। जब प्रार्थना करते समय तेलंगा खड़िया ने अपने सर झुकाया, उसी समय बुधन सिंह ने छुप के गोली मार दिया। ठीक है, ये कहाँ, यही सिसई में ही गोली मारा था, सिसई थाने में ही, सिसई थाने में ही गोली मारा था। अब देखिए क्या हुआ, सिसई थाने में जब गोली मार दिया था तो इनके जो जोड़ी पंचायत के बहुत से शिष्य जो थे, शिष्य लोग अंग्रेज लाश को लाश को छुपा के कंधे में उठा के सारे लोग जंगलों में छिप गए और भूमिगत हो गए। और इसके लाश के साथ पोस्टमार्टम ना हो जाए या इसके लाश के साथ कोई खिलवाड़ ना हो जाए, इसलिए इसे एक सही जगह नीमा टोली, ये सॉरी सोसो टोली बोल के गांव में, सोसो टोली गांव, इस गांव में एक दफना दिया एक टांड पे। टांड देखिए, टा, टांड किसको बोलते हैं पता है? झारखंड में टांड बहुत सारे आते हैं। ऊंचा भूमि, अगर कोई जमीन ऊंचा भूमि है, ऊंचा है उसको टांड कहते हैं, और निचला भूमि जो गहरा में है उसे दोन कहते हैं। आपने सुना होगा कर्मा टांड, नीम टांड, झारखंड में बहुत सारे टांड गांव का शहर का नाम होता है। तो एक टांड में, सोसो टोली टांड में। और अभी जो झारखंड आज़ाद होने के बाद ये एक पर्यटन स्थल टाइप का घोषित कर दिया गया है। और ये सो कहाँ पे है सोसो टोली, जो ये टांड कहाँ पे था? कोयल नदी के किनारे। ठीक है, कोयल नदी के किनारे। इसको, इसका भी नाम है तेलगा टोपा टांड। ठीक है, तेलगा टोपा टांड। इन पूछेगा तेलगा टोपा टांड है क्या चीज़, ये है तेलंगा खड़िया का कब्रगाह, जहाँ पे उसके दफनाया गया था। अब देखिए सेम क्वेश्चन, ये डेथ कब, इनका जो शहादत कब हुई? खड़िया विद्रोह एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। खड़िया विद्रोह किसने शुरू किया? देख खड़िया विद्रोह वेरी सिंपल है, तेलंगा खड़िया ने। ठीक है, तेलंगा खड़िया, क्लियर। और कब? ये देखिए 1880 में। ठीक, यहाँ कन्फ्यूजन मत कीजिए, एक क्वेश्चन यहाँ जाता है शुरुआत कब की, अंग्रेजों के खिलाफ बगावत की शुरुआत ये देखिए 43 साल की उम्र में किया था। 43 नहीं अच्छे, हाँ 43 साल की उम्र में। और ये देखिए 1880, कितने, यही 43 साल हो गए हैं, उससे भी 30 साल, तिहत्तर, कितने उम्र दराज थे ये जब ये जब खड़िया विद्रोह ये किए थे। इसको इसलिए बूढ़ा बूढ़ा शेर भी कहा जाता था। तो तेलंगा खड़िया ने 1800 ईस्वी में तेलंगा खड़ी खड़िया विद्रोह शुरू किया। और इसका जो मेन संगठन था जोड़ी पंचायत की वजह से, हर एक गांव के जोड़ी पंचायत, इसमें इसके चेले शिष्य रहते थे।
ठीक है, तो ये देखिए खड़िया कब हुआ, 1880 ईस्वी में। ठीक है, 1880 में शुरू किया गया और ज़्यादा दिन तक नहीं चला। तेईस अप्रैल तेईस अप्रैल 1880 में बोधन सिंह ने इसे गोली मार दिया। ठीक है, तो फिर से एक बार रिवाइज करते हैं। इतना स्टोरी तो हमने बता दिया, लेकिन इम्पोर्टेंट क्वेश्चन क्या है देखिए, 9 फरवरी याद मत रखिए, इसका 1806 में उसका जन्म स्थान गुमला जिले में मुरगू गांव में, वेरी इंपॉर्टेंट। और करंट में है सिमडेगा रेल, सिमडेगा बस स्टैंड का नाम तेलंगा खड़िया बस स्टैंड। परिवार में इसका पत्नी याद होना चाहिए, बहुत जरूरी, रतनी खड़िया, क्योंकि ये 1880 में जब इनकी शहादत हो गई तो उसे उन्होंने ही आगे बढ़ाया। दूसरी बात, तेब्ब लगा, तेलंगा किस शब्द का भ्रंश है? तेब्ब लगा, जिसका अर्थ होता है साहसी, निर्भीक, वीर, कुशल वक्ता, ये सब वर्ड्स को मिला के तेब्ब लगा बोल के वर्ड्स बनता है। खड़िया विद्रोह का शुरुआत किसने किया? तेलंगा खड़िया ने। कब? 1880 में, और सेम ईयर उनकी डेथ हो गई। किसने इसकी डेथ किया? बुधन सिंह ने। और कहाँ पे इसको दफनाया गया? दैट इज सोसो टोली। और सोसो टोली को अभी क्या कहा जाता है? तेलंगा टोपा टांड। और सोसो टोली किस नदी के किनारे है? कोयल नदी के किनारे है। कौन सा संगठन बना के वो लड़ाई करता था? दैट इज जोड़ी पंचायत। महिला स्वतंत्रता सेनानी में रतनी खड़िया। और इसको सजा पे क्या कहाँ भेजा गया था? कोलकाता में। ये ये सब इम्पोर्टेंट है। चलिए दोस्तों, तेलंगा खड़िया के मेरे ख्याल से इससे ज़्यादा क्वेश्चन नहीं आएंगे। चलिए, आप लोग मेरे वीडियो को देख रहे हो, धन्यवाद आप लोगों का। अब ये है कि अगर लाइक ज़रूर कर दो, सब्सक्राइब कर दो, और पहली बार अगर आप आए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, बेल बटन बेल बटन दबा लेना। धन्यवाद दोस्तों।